Become English champion YouTube channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है और हम सीख रहे हैं english through stories. और आज जो हम स्टोरी रीड करने वाले हैं वो स्टोरी है Emi and the Owl. बहुत ही प्यारी स्टोरी है और इस स्टोरी के अंदर active voice, passive voice, narration, structures का काफ़ी अच्छा यूज़ है, कंजंक्शंस का यूज़ है, आर्टिकल का, preposition का काफ़ी अच्छा यूज़ है। तो आप अभी देखेंगे और मैं आपको साथ-साथ बताऊंगा भी वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करके कि क्या एग्जैक्ट मतलब निकलता है। तो Vocabulary भी बहुत अच्छी है। तो चलिए मैं आपको रीड करके दिखाता हूँ कैसे आप किसी भी स्टोरी को, एसेज को, पैराग्राफ्स को रीड कर सकते हैं। और ये स्टोरी है Emi. Emi किसका नाम है अभी आपको पता चलेगा। The owl. Owl कौन होता है? उल्लू। तो उल्लू और Emi की कहानी है। तो चलिए शुरू करते हैं। Story goes like this. Once, एक बार, there lived, रहता था, अ स्वान किंग, एक राजहंस, नेम्ड, जिसका नाम था Emi. अब आपको पता चल गया होगा स्वान मतलब होता है हंस और स्वान किंग मतलब राजहंस, जो, अ, हंसों का राजा हो वो तब कह सकते हो अ स्वान किंग। ये हमारा स्ट्रक्चर यूज हुआ है there lived का, देयर का चैप्टर फोर्थ केस, रहता था। तो एक बार एक राजहंस रहता था जिसका नाम था Emi. जब हम नाम बताते हैं तो हम नेम्ड का यूज़ करते हैं। तो इसके आगे लिखा है ही लिव्ड, वह रहता था, बाय बगल में। यहाँ पे बाय का मतलब द्वारा नहीं है, it means बगल में, पास में। तो ही lived by a lake, वो एक लेक के बगल में रहता था। लेक कहाँ थी? इन अ डेंस फॉरेस्ट, एक घने जंगल में। डेंस मतलब होता है घना और फॉरेस्ट is जंगल। तो मैं यहाँ पे हाईलाइट कर रहा हूँ इन वर्ड्स को, आप याद कर लीजिएगा। डेंस is घना और यहाँ पे स्वान मतलब हंस। तो वो, अ, लेक के बगल में रहता था। अब यहाँ लेक के साथ अ का यूज़ हुआ because हम लेक का पहली बार मेंशन कर रहे हैं। फॉरेस्ट के साथ यहाँ पे अ का यूज़ हुआ क्योंकि फॉरेस्ट के बारे में पहली बार बात हो रही है। स्वान के साथ अ का यूज़ हुआ because स्वान के बारे में पहली बार बात हो रही है। सो जब हम पहली बार किसी के बारे में बात करते हैं हम यूज़ करते हैं अ का। तो इसके बाद है, और ये कौन सा स्ट्रक्चर यूज़ हुआ है? This is past indefinite. जब कोई बंदा कहीं रहता था तो हम ही लिव्ड यूज़ करते हैं, सब्जेक्ट और second form. He spent his time, उसने अपना समय बिताया, ये भी पास्ट इंडेफिनिट है, उसने अपना समय बिताया। लुकिंग फॉर फूड, खाने की खोज में। लुक फॉर होता है ढूंढना।
तो खाने की खोज में, खाने की तलाश में बिताया अपना समय, एंड और स्विमिंग और तैरने में, कहाँ पर, इन द क्लियर ब्लू, एकदम साफ ब्लू कलर की, एंड कूल वाटर और ठंडे पानी में, ऑफ द लेक। तो cool water of the lake, blue and cool water. तो यहाँ पे ब्लू मतलब नीला, कूल मतलब ठंडा पानी। तो वाटर यहाँ पे नाउन है, ब्लू एंड कूल। यहाँ पे वाटर के बारे में बता रहे हैं कैसा वाटर है, ब्लू कलर का और कूल। कूल मतलब क्या होता है, एक कोल्ड होता है। कोल्ड मतलब इतना ठंडा जिसमें आपको ठंड लगे, और कूल मतलब जिसमें मज़ा आ जाए। तो उसने अपना जी अपना समय बिताया, खा या तो खाने की खोज में रहता या फिर स्विमिंग करता रहता क्लियर ब्लू कूल वाटर में, और वाटर कौन सा, लेक का। वन डे एक दिन, एज इट हैपन्स जैसा कि होता है, टू ऑल सभी के साथ, हु आर ओल्ड जो ओल्ड हैं। कह रहे हैं एक दिन जैसा सभी के साथ होता है, कौन सभी, जो ओल्ड हैं। डेथ केम मृत्यु आ गई, टू विजिट Emi, Emi से मिलने, in the guise of an owl एक उल्लू के भेष में। तो इन द गाइज ऑफ का मतलब होता है के भेष में, के रूप में। और यहाँ पे एज जो यूज़ हुआ है, एज का मतलब है जैसे कि। तो एज के लिए मैंने आपको वीडियो नंबर 200 दे रखी है जिसके अंदर आठ यूजेस बता रखे हैं मैंने एज के। तो यहाँ पे ये दो सेंटेंस जुड़े हैं, इस कोमा को अगर आप देखें तो यहाँ पे एक सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनेट का, एज यहाँ पे हाईलाइट कर रहा है किसी चीज़ को, और ये है पास्ट इंडेफिनेट, और इन द गाइज ऑफ एक फ्रेज। तो जैसा एक दिन जैसा सबके साथ होता है, जो ओल्ड है, तो डेथ भी आ गई Emi से मिलने उल्लू के भेष में। तो किस तरह से आई, आगे पढ़ते हैं। और आप में से कोई भी अगर जिसको नहीं पता है कि इंग्लिश में कैसे सेंटेंसेस को जोड़ा जाता है, कैसे ये सारी चीज़ें यूज़ की जाती हैं, active passive narration conditional sentences और भी बहुत कुछ, यानी कि ए टू जेड नहीं पता, और फिर आप स्टोरीज़ को देख रहे हैं तो आपको मेरी स्टोरी सुन के तो पता चल जाएगा कि अच्छा ये ये चीज़ है, ये ये चीज़ है, लेकिन आप सेल्फ नहीं पढ़ पाएंगे। और जब तक सेल्फ पढ़ना नहीं आएगा, चाहे आप हज़ारों वीडियो देख लेना, बेनिफिट आपको थोड़ा बहुत होगा, मैक्सिमम नहीं होगा। और जो कॉन्सेप्ट को सीख लेते हैं, सारी इंग्लिश को समझ लेते हैं, वो जब स्टोरीज़ को सुनते हैं या फिर खुद रीड करते हैं, उनको कहीं भी कोई डाउट नहीं आती और उनकी इंग्लिश बहुत जल्दी इंप्रूव होती है। तो ये गलती मत कीजिएगा, आप स्टोरी भी देखते रहें, साथ में इंग्लिश को भी सीखते रहें। इंग्लिश सीखने के लिए मैंने आपको 600 वीडियोस दे रखी है अपने वन ईयर कोर्स के अंदर, तो आप उस कोर्स को ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि उन्हीं वीडियो से जो मैंने उनमें आपको नॉलेज दी है, उसी नॉलेज से मुझे कोई दिक्कत नहीं होती है पढ़ने में। ईजीली समझ में आता है कि कौन सी चीज़ कहाँ कहाँ पर क्यों यूज़ हुई है। तो जो उसको सीख लेगा तो उसको भी पता चलेगा कोई चीज़ कैसे यूज़ होती है। तो आप बिकम English Champion ऐप को डाउनलोड कर लें और उसमें वन ईयर का कोर्स ज़रूर ज्वाइन करें। वन ईयर के कोर्स का प्राइस है जस्ट फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़, बहुत ही कम में आप सीख सकते हैं इंग्लिश। तो चलिए आगे पढ़ते हैं।
Amy saw, Emi ने देखा the owl उल्लू को, एंड एनक्वायर्ड और पूछताछ की। अब यहाँ पे एनक्वायर है, इसका मतलब होता है पूछताछ करना। तो Emi ने उल्लू उल्लू को देखा एंड उससे पूछताछ की। अब क्या बोला? ओ वाइस मैन, वाइस मतलब समझदार और वन मतलब कोई भी लिविंग या नॉन लिविंग थिंग। तो कह रहे हैं ओ समझदार इंसान या जो भी बोला होगा, तो what brings you, यहाँ कैसे आना हुआ। डेली यूज सेंटेंस में मैंने आपको बताया what brings you here, यहाँ कैसे आना हुआ। वैसे ही कह रहे हैं what brings you to this dense forest, इस घने जंगल में कैसे आना हुआ। Where do you come from, तुम कहाँ से हो। तो यहाँ पे where do you come from पिछली वीडियो में भी बताया था, ये नहीं है कि तुम कहाँ से आते हो, it means तुम कहाँ से हो। तो मैं कह सकता हूँ I come from Punjab, I come from Chandigarh, I come from India, I come from Paris, I come from कोई भी प्लेस। तो उसने बोला इस घने जंगल में कैसे आना हुआ और तुम कहाँ से हो। तो डेंस मैंने आपको बता ही दिया घना, और ये याद कर लें what brings you, कैसे आना हुआ, और एक ये कम फ्रॉम मतलब कहाँ से आप। तो इसके बाद क्या हुआ, the owl replied, उल्लू ने रिप्लाई किया। अब ये जो यहाँ पे आपको दिख रहा है डबल इन्वर्टेड कॉमाज में, ये डायरेक्ट नरेशन है, डायरेक्ट नरेशन। और ये है the owl replied, ये भी हमारी डायरेक्ट नरेशन। तो अब उल्लू ने रिप्लाई किया, क्या बोला, Emi एम हेयर, मैं यहाँ हूँ, टू मीट you, तुमसे मिलने के लिए। इसका मतलब मैं तुमसे यहाँ मिलने के लिए आया हूँ। अब तुम कौन, हुज वर्च्यू, जिसके गुण, जिसका सदाचार, I have heard of, मैंने सुना है, इन माई लैंड, अपने ज़मीन पर। तो यहाँ पर हुज जो है ये रिलेटिव प्रोनाउन है और वर्च्यू is गुण। तो कह रहे हैं मैं यहाँ पे तुमसे मिलने आया हूँ और तुम कौन, अब यू के लिए हम यूज़ कर रहे हैं हुज का, तुम कौन, हुज वर्च्यू, जिसके गुण, जिसका सदाचार मैंने सुना है, इन माई लैंड, अपने वहाँ पर, अपनी ज़मीन पर। फिर अगेन डबल इन्वर्टेड कोमा में यहाँ से यहाँ तक कौन बोलता है, Emi सेड। अब Emi क्या बोलता है, you are welcome, तुम्हारा स्वागत है, और वाइस वन मतलब इंसान जो भी उसको बोला होगा, तो तुम्हारा स्वागत है, टू स्टे विद मी मतलब मेरे साथ ठहरने के लिए तुम्हारा स्वागत है, और बाय दिस ब्यूटीफुल लेक, और इस ब्यूटीफुल लेक के बगल में, as long as you feel like, जब तक तुम्हारा मन करे, एज लॉन्ग एज मतलब जितनी देर तक, और फील लाइक मतलब होता है मन करना, तो as long as you feel like, जब तक तुम्हारा मन करे। तो पूरा मतलब हुआ तुम्हारा स्वागत है वाइस वन, यहाँ पे मेरे साथ तुम स्टे करो और इस ब्यूटीफुल लेक के बगल में भी, और जितना देर तक तुम चाहो, जब तक तुम्हारा मन करे। तो ये Emi ने उसको कहा।
तो अब क्या हुआ, दस इस तरह। अब दस के दो मतलब होते हैं। दस का मतलब होता है इसीलिए या फिर इस तरह से, तो यहाँ पे यूज़ हो रहा है इस तरह से। तो इस तरह से thus Emi and the owl, Emi और आउल बिकेम बन गए बेस्ट फ्रेंड्स, अच्छे दोस्त, एंड और स्पेंट देयर डेज और अपने दिन बिताए टुगेदर एक साथ, by the beautiful lake side, उस सुंदर, अ, लेक साइड के बगल में। तो बाय मतलब बगल में, यहाँ पे बाय प्रेपोजिशन है। देन फिर वन डे एक दिन, the owl addressed Amy, owl ने Emi को संबोधित करते हुए कहा। तो एड्रेस मतलब होता है संबोधित करना। जैसे अगर मोदी, अ, बच्चों के लिए कोई भाषण दे रहा है तो वो बच्चों को एड्रेस कर रहा है। अगर बुज़ुर्गों के लिए वो कोई मैसेज लेके आया है तो बुज़ुर्गों को एड्रेस कर रहा है, संबोधित कर रहा है। तो उसी तरह से देन फिर एक दिन आउल ने संबोधित किया Emi को और क्या कहा, डियर फ्रेंड मतलब प्रिय दोस्तों, अ, मेरे प्यारे दोस्त, आई मस्ट नाउ लीव, मुझे अब निकलना चाहिए। अब यहाँ पे थोड़ा स्ट्रॉन्ग एडवाइस है, मस्ट का यूज़ शुड की जगह। आई मस्ट नाउ लीव, अब मुझे निकलना चाहिए, फॉर माय होम, अपने घर के लिए, इन लोटस ग्रूव, जो भी लोटस का जो, अ, बाग है। ग्रूव एक तरह से क्या होता है, जहाँ पे बहुत सारे लोटस हों या फिर मैंगो ग्रूव्स मतलब मैंगो का बाग, तो वो चीज़ बोलते हैं। ऑर्चर्ड भी बोलते हैं वैसे बाग को। तो ग्रूव मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं वहाँ पे। तो लोटस ग्रूव में मेरा घर है। तो आगे लिखा है do pay me a visit, मतलब, अ, मुझसे मिलने आना, व्हेन एवर जब कभी भी, यू डिज़ायर तुम्हारी इच्छा हो। तो यहाँ पे एक वर्ब आई pay a visit. Pay a visit मतलब होता है, अ, मिलने जाना, कहीं पे विजिट करना। और इसके आगे एक वर्ड आया एड्रेस, मतलब, अ, एड्रेस करना ही संबोधित करना। तो आगे क्या लिखा है, तो उसने बोल दिया कि मुझसे भी मिलने आना, आ, कभी जब भी तुम्हारी इच्छा हो। सेइंग दिस, यह कहकर आउल लेफ्ट, आउल चला गया, फॉर हिज होमलैंड, अपने होमलैंड में। आफ्टर अ फ्यू डेज, कुछ एक दिन के बाद, Emi स्टार्टेड फीलिंग, Emi को फील होना शुरू हो गया the absence of his friend the owl. तो कुछ दिन के बाद Emi को महसूस होनी शुरू होगी अपने दोस्त की कमी, उसकी absence. He thought to himself, अब उसने खुद से सोचा, क्या खुद से क्या विचार कर रहा है, नाउ दैट, क्योंकि अब, अब इसको हिंदी में तो एग्जैक्ट बोलते हैं चूंकि अब, तो आप बोल सकते हैं क्योंकि अब। नाउ दैट, क्योंकि अब, आई हैव ग्रोन ओल्ड, मैं बुजुर्ग हो चुका हूँ। आई रियलाइज, मुझे एहसास है, आई हैव नॉट सीन, मैंने नहीं देखा है, एनी प्लेस, कोई भी प्लेस, बट लेकिन दिस लेक साइड, इस लेक साइड के अलावा, इन दिस फॉरेस्ट, इस फॉरेस्ट में। तो अब वो क्या बोल रहा है, क्योंकि अब मैं ओल्ड हो चुका हूँ तो मुझे एहसास है कि मैंने, आ, कोई ज़्यादा प्लेस विजिट नहीं की है इस लेक साइड के अलावा इस जंगल में।
I must see the world, मुझे संसार ज़रूर देखना चाहिए। अब स्ट्रॉन्ग एडवाइस, शुड की जगह must. I must see the world, मुझे संसार को देखना चाहिए। बिफोर, इससे पहले, I grow too old to move, कि मैं इतना बूढ़ा हो जाऊँ कि मैं मूव भी ना कर पाऊँ। तो ये हमारा टू और टू का स्ट्रक्चर है। तो किस तरह से टू और टू यूज़ होता है देख लीजिएगा वीडियो कोर्स के अंदर। तो कह रहे हैं कि मुझे पूरा संसार देखना है इससे पहले कि मैं इतना बूढ़ा हो जाऊँ कि मैं मूव भी ना कर पाऊँ। I shall visit my friend, तो मैं अपने दोस्त दोस्त से मिलूँगा, विजिट करूँगा उसको, the owl, उल्लू को, इन लोटस ग्रूव में टू स्टार्ट विद। अब यहाँ पे कह रहे हैं कि मैं अपने दोस्त से मिलूँगा उल्लू से लोटस ग्रूव में, तो वहीं से शुरू करता हूँ। तो टू स्टार्ट विद मतलब होता है, तो उसको पूरा संसार घूमना है, तो बोलता है मैं शुरुआत ही करता हूँ टू स्टार्ट विद, किससे? अपने दोस्त से, आउल से। तो अब क्या होता है, I am missing, मैं मिस कर रहा हूँ हिम, उसे टेरिबली, बहुत ही ज़्यादा। टेरिबली मतलब होता है भयंकर रूप से, बहुत ही ज़्यादा। तो इसके बाद अब क्या हुआ, द नेक्स्ट मॉर्निंग, फिर अगली सुबह Emi जो है द किंग स्वान, राजहंस, फ्लू, वो उड़ जाता है to lotus grove, lotus grove की तरफ। तो वो लोटस ग्रूव उड़ के जाता है टू मीट the owl, उल्लू से मिलने। He looked for the owl, वो उल्लू, उसने उल्लू को ढूंढा, लुक फॉर इज ढूंढना, तो उसने उल्लू को ढूंढा एवरीवेयर, हर जगह, बट इन वेन, लेकिन सब व्यर्थ। तो यहाँ पे एक फ्रेज यूज हुआ इन वेन, इन वेन का मतलब होता है व्यर्थ होना। सून, जल्द, ही सो हिम, उसने उसको देखा, मतलब आ, स्वान ने हिम को देखा, उल्लू को देखा। तो जल्द ही सो हिम, कहाँ पे देखा? इन अ ट्री होल, एक पेड़ के छेद में देखा। The owl was resting, उल्लू आराम कर रहा था, देयर वहाँ पर, एज आउल्स डू, जैसा कि उल्लू करते हैं, इन डे टाइम, दिन के समय में। एज मतलब यहाँ पे है जैसे कि, आउल्स डू उल्लू करते हैं, present indefinite, in day time, day time में। अब ये है past continuous, this is present indefinite, और इसको जोड़ा गया है एज के साथ। तो कह रहे हैं कि उल्लू रेस्ट कर रहा था जैसे कि उल्लू करते हैं डे टाइम में। फॉर, क्योंकि all owls are blind by day time, क्योंकि दिन होते होते जो सभी उल्लू हैं वो ब्लाइंड हो जाते हैं, तो वो ब्लाइंड होते हैं बाय डे टाइम तक। अब यहाँ पे फॉर का यूज़ हुआ है इसीलिए के लिए, तो इसीलिए के लिए हमने पांच वर्ड यूज़ करे हैं, सॉरी इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि के लिए। तो क्योंकि के चार मतलब हैं, तो चारों पर वीडियो मैंने बना रखी है एक ही वीडियो में पूरे एग्जाम्पल्स के साथ, देख लीजिएगा। 250 के आसपास है वीडियो नंबर, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, 250 के आसपास इनसाइड कोर्स। तो उल्लू आराम कर रहा था वहाँ पे, जैसे सभी उल्लू करते हैं डे टाइम में, क्योंकि सभी आउल्स ब्लाइंड होते हैं by day time. Amy called out, Emi ने पुकारा, तो कॉल आउट का मतलब होता है पुकारना। तो Emi ने पुकारा, डियर आउल, प्रिय उल्लू, हेयर एम Emi, मैं हूँ Emi, your friend, तुम्हारा दोस्त। Do come out मतलब बाहर निकलो, टू मीट मी, मुझसे मिलने के लिए। डियर Emi, अब किसके वर्ड है, डियर Emi उल्लू बोल रहा है, आ, प्यारे Emi, I am glad, मैं बहुत खुश हूँ। ग्लैड मतलब बहुत खुश, मैं बहुत खुश हूँ। You have come, तुम आए हो, but I shall meet you, लेकिन मैं तुमसे मिलूँगा, एट सनसेट, सूर्यास्त के समय, जब सूर्य छिपेगा। एज, क्योंकि, I can only see in the dark, क्योंकि मैं सिर्फ अंधकार में ही देख सकता हूँ। रिप्लाइड the owl, ये उल्लू ने कहा, रिप्लाई दिया उसको। अब क्या होता है, एट सनसेट, सूर्यास्त के समय, the owl and the king swan, तो उल्लू और वो हंस, मेट ईच अदर, वो एक दूसरे से मिल, मिलते हैं, and had a hearty meal, और जी भर के खाते हैं। तो हैव यहाँ पे वर्ब है आ, खाने के लिए, और हैव की सेकंड फॉर्म हैड, और हार्टी मील मतलब जी भर के खाना। तो दोनों मिलते हैं एक दूसरे से और हार्टी मील खाते हैं, एंड और टुक अकाउंट ऑफ, और ध्यान रखते हैं देयर टाइम, अपने समय का अपार्ट अलग अलग। तो दोनों का समय एक दिन में देख सकता है, एक रात को देख सकता है, तो दोनों अपने समय का ध्यान रख के फिर सब कुछ करते हैं। The tired स्वान, जो थका हुआ स्वान है, अब यहाँ पे स्वान नाउन है और टायर्ड एडजेक्टिव यानी कि थका हुआ। The tired स्वान, थका हुआ स्वाइन, स्वान हंस, then slept, फिर वो सो जाता है, at the foot of the tree, फिर वो सो गया पेड़ के नीचे। और यहाँ पे वर्ड आप याद कर लें, टेक अकाउंट ऑफ, इसका मतलब होता है ध्यान देना, और हैव अ हार्टी मील मतलब जी भर के खाना, एट सनसेट मतलब सूर्यास्त के समय। और इसके अलावा आगे पढ़ते हैं, unknown to the two friends, मतलब इसका है कि दोनों दोस्तों को नहीं पता था, मतलब अननोन था, उनको कुछ नहीं पता था। तो unknown to the two friends a caravan of gypsies, कह रहे हैं जो काफिला है, कैरावन होता है काफिला, तो इसको याद कर लो, काफ़ी अच्छा वर्ड है काफिला। और जिप्सीज होते हैं एक तरह के बंजारे या फिर जो भी आदिवासी टाइप के लोग होते हैं उनको बंजारे बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं जिप्सीज। तो जिप्सीज का कैरेवैन मत कैरेवान कैरेवैन मतलब काफिला, तो बंजारों का जो काफिला है हैड कैम्प्ड नियर बाय, तो उनका कैंप लगा हुआ था पास ही में। तो unknown to the two friends मतलब दोनों लोग, दोनों दोस्त अनजान थे कि एक जो काफिला है जिप्सीज का, बंजारों का, हैड कैम्प्ड नियर बाय, कि उनका पास में कैंप लगा हुआ था।
At the break of dawn, अब डॉन का क्या मतलब होता है? डॉन का मतलब होता है सवेर, बिल्कुल जब सूर्य बिल्कुल निकलना शुरू हो जाता है डॉन बोलते हैं, भोर, वो सारा जब लालिमा छाई होती है वो सारा समय डॉन। तो at the break of dawn, तो डॉन के टाइम क्या हुआ, द लीडर ऑफ, जो नेता था ऑफ द जिप्सीज, उन बंजारों का, ब्लू अ कॉन्च शेल, उसने शंख बजाया। तो ब्लो अ कॉन्च शेल मतलब शंख बजाना, कॉन्च शेल मतलब शंख और ब्लो मतलब बजाना, ब्लो की सेकंड फॉर्म ब्लू। तो जो जिप्सीज, जिप्सीज जो थे बंजारे, उनका लीडर था, उन्होंने शंख बजाया to awake their sleepy friends, अपने सोए हुए दोस्तों को जगाने के लिए। अवेक मतलब जगाना, स्लीपी मतलब सोया हुआ, फ्रेंड मतलब दोस्त, ये नाउन है, ये एडजेक्टिव। तो अब इसका पूरा मतलब क्या हुआ, at the break of dawn, dawn की ब्रेक में लीडर जो था जिप्सीज का, उसने शंख बजाया ताकि अपने सोए हुए दोस्तों को जगा सके। The owl replied, अब उल्लू ने रिप्लाई किया to the conch call. Conch call मतलब जो कॉन्च को जिस लिए यूज़ किया जा रहा था शंख को, तो उसकी जो कॉल थी, कॉल किस लिए थी, जगाने के लिए। तो इसके रिप्लाई में the owl reply to the conch call, तो उल्लू ने रिप्लाई किया कॉन्च कॉल का with a harsh and loud owl call, एक कर्कश, हार्श मतलब कर्कश और लाउड मतलब ज़ोरदार। तो उल्लू ने उस कॉन्च कॉल का रिप्लाई किया एक हार्श और लाउड आउल कॉल से। और कैसी कॉल थी वो, पियर्सिंग हूट। उल्लू जो आवाज़ करते हैं उसको हूट बोलते हैं, जैसे डॉग बार्क करता है ऐसे उल्लू हूट करते हैं। और पियर्सिंग हूट मतलब चुभने वाली आवाज़। तो उल्लू ने उस कॉन्च कॉल का चुभने वाली कर्कश और लाउड आउल कॉल से जवाब दिया। यहाँ पे आप याद कर लें, हार्श मतलब एकदम कर्कश सी आवाज़ और आउल कॉल मतलब उल्लू की कॉल, पियर्सिंग हूट मतलब चुभने वाली और कॉन्च कॉल मतलब उस कॉन्च की जो भी कॉल है। आगे अब क्या हुआ, अब कॉल करके, आउल कॉल करके उस कॉन्च कॉल के रिप्लाई में the owl flew away, वो उल्लू उड़ गया फ्रॉम इट्स ट्री होल, अपने ट्री होल से। वाइल जबकि Emi was enjoying a sound sleep, जबकि Emi जो है वो एंजॉय कर रहा था अपनी चैन की नींद को। तो साउंड स्लीप होता है चैन की नींद। अब क्या हुआ, at the inauspicious owl call, इस अशुभ, इनऑस्पिशियस इज अशुभ, इस अशुभ उल्लू की कॉल पर द लीडर ऑर्डर्ड, उस नेता ने, वो जो लीडर था उसने ऑर्डर दिया, आदेश दिया, the owl to be shoot down, कि उस उल्लू को शूट डाउन कर दो बाय एन एरो, एक तीर से, मतलब उसको तीर मार के नीचे गिरा दो। अब यहाँ पे यूज हुआ है टू बी थर्ड फॉर्म।
और यहाँ पे है शॉट डाउन मतलब मार के गिरा देना, कैसे, बाय एन एरो, एक एरो से। और यहाँ पे टू बी थर्ड फॉर्म क्यों यूज़ हुआ है, क्योंकि यहाँ पे ये वाला काम इस आउल के ऊपर होगा, इसीलिए यूज़ हुआ है। तो टू बी पर वीडियो मैंने दे रखा है यूट्यूब चैनल पर, तीन सौ चार या पाँच के आसपास वीडियो होगा, होगा, आप चेक कर लीजिएगा। तो कह रहे हैं कि इस अशुभ, इस इनऑस्पिशियस आउल कॉल पर, इस अशुभ उल्लू की कॉल पर लीडर ने ऑर्डर दिया कि उल्लू को शॉट डाउन कर दो एरो से, तीर से। एन एक्सपर्ट आर्चर, एक तीरंदाज था वहाँ पे आर्चर, तो कह रहे हैं एक एक्सपर्ट तीरंदाज। अब कौन सा तीरंदाज, who, relative pronoun, who could shoot, जो शूट कर सकता था एन एरो, एक तीर को, at the source of a sound, source पर, साउंड के सोर्स पर, सोर्स मतलब जहाँ से साउंड पैदा होते हैं उस सोर्स पे जो शूट कर सकता था। यहाँ पे पास्ट एबिलिटी की बात है इसलिए कुड का यूज़। तो कह रहे हैं कि एक एक्सपर्ट आर्चर ने सून, जल्द, ड्रू, निकाला, एंड शॉट एन एरो, और एरो को शूट कर दिया एट द ट्री, ट्री पर। और ये जो हु है यहाँ पे ये रिलेटिव प्रोनाउन है जो बता रहा है कि जो एक्सपर्ट आर्चर था कौन था, जो शूट कर सकता था एरो को at the source of a sound, sound के सोर्स पे। जैसे हमें सूर्य से लाइट मिलती है तो हमें लाइट का सोर्स कौन हुआ, सूर्य। तो the sun is the source of light. तो साउंड जहाँ से पैदा हो रही है, तो जहाँ से पैदा हो रही है उसको क्या कहेंगे, सोर्स। तो आगे क्या लिखा है, द ओल्ड किंग स्वान, वो जो बूढ़ा राजहंस था, वॉज हिट, तो उसको टकरा गई और वो उससे टकरा गई बाय द एरो, मतलब हिट हो गया वो, ओल्ड किंग स्वान हिट हो गया एरो से, तो उसको तीर जाके लगा। अब स्वान कौन, हु, अब रिलेटिव प्रोनाउन अलग, अलग से, मतलब फिर से the old king swan who was sleeping there, जो वहाँ सो रहा था, वॉज हिट, उसके जाके लगा एक तीर। तो ये जो है the old king swan was hit, ये पैसिव वॉइस है पास्ट इंडेफिनिट, और ये हु रिलेटिव प्रोनाउन, और ये एक्टिव वॉइस पास्ट कंटिन्यूस। तो पूरा मतलब हुआ कि जो ओल्ड किंग स्वान था जो सो रहा था वहाँ पर, तो उसको हिट हुआ तीर के द्वारा। दस इस तरह से his and केम, उसका अंत आ गया किसके द्वारा, by the inevitable visit of death, मृत्यु की विजिट, मृत्यु का आगमन, विजिट कैसा विजिट, इनएविटेबल विजिट, अटल विजिट। इनएविटेबल मतलब अटल, जिसको आप टाल नहीं सकते हो, बच नहीं सकते हो, इनएविटेबल। तो मृत्यु के अटल विजिट के द्वारा उसका अंत आ गया। कैसे आया, in the guise of the owl, उस उल्लू के भेष में।
तो अब उल्लू के भेष में उसका अंत आ गया। तो इनएविटेबल मतलब अटल, जिसको आप टाल नहीं सकते हो। तो इस तरह से जो स्वान था वो मर गया। तो ये थी स्टोरी। सो गाइज आपको क्या लगता है कि इसका मॉरल क्या होना चाहिए, शिक्षा क्या होनी चाहिए, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो टॉपिक ही डेथ के ऊपर था ये, तो डेथ से रिलेटेड ही मॉरल निकलेगा। तो इस वीडियो को आप शेयर ज़रूर कर दीजिएगा सभी के साथ जो भी इंग्लिश सीखना चाहते हैं। और अगर आपको स्टेप बाय स्टेप सीखना है तो आप बिकम English Champion ऐप को डाउनलोड कर लो, वन ईयर का कोर्स है उसमें, तो वहाँ से इंग्लिश को अच्छे से सीखें। जहाँ भी डाउट होगा तो ऐप के अंदर चैट का ऑप्शन दे रखा है, आप वहाँ से अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं। So thank you for watching, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा और मॉरल कमेंट ज़रूर करें। So see you in the next video with another interesting story. Thank you.